Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बगैर कली की सलवार किस तरह बनाते हैं। देखो ये जाली का कपड़ा है, इसमें नीचे की साइड जाली है। देखो आप देख सकते हैं ये ये चिकन का कपड़ा है और इसमें से बनानी है हमें सलवार, और हम सलवार बनाएंगे बगैर कली की। देखो ये कपड़ा लिया है हमने, ये पौने दो मीटर है, क्योंकि इसमें से हमने कमीज़ बनाई है तो हमारा ये पौने दो मीटर कपड़ा बचा है। अब हम इसको चार तह में फोल्ड करेंगे, ये इस तरीके से, क्योंकि ये जो छेद वाला जो निशान है ये हमें नीचे की साइड रखना है पाइचे पे। आप देख सकते हैं, देखो ये मैंने चार तह में बिछाया है, दो ये हो गई और दो ये मेरी जॉइंट है। तो ये मैंने चार तह में इसको बिछाया है। और जो प्लेन कपड़ा है वो ऊपर की साइड है और जो चिकन वाला कपड़ा है वो नीचे की साइड है। ज़्यादातर इनमें प्लाजो बनते हैं, लेकिन उसने इसमें से हमसे सलवार बनवाई है। और ये पाँच इंच मैंने निकाल लिया है नीचे की साइड, और यहाँ पर मेरी इतनी लंबाई है। आप अपनी लंबाई के हिसाब से बना सकते हैं। ये इस तरीके से, ये यहाँ पर मुझे ये हमने ये निशान लगाया है लंबाई का, और जो पाँच इंच निकाला है हमने उसमें हम नेफे का ऐड करके उसका हम बेल्ट बनाएंगे। दोनों साइड से निशान लगा लिए हमने, और हम इसको यहाँ से सीधा निशान लगाएंगे। ये जो ऊपर कपड़ा है ये हमारा बेल्ट का है, ये हमने बेल्ट निकाल लिया यहाँ से, और यहाँ से हमारी मोहरी है। ये देखो जैसे हम छः इंच का पार्ट रखते हैं उसी तरीके से छः इंच का निशान लगा लो, और फिर आगे ये दो या ढाई इंच कली का निशान लगा लो, जैसे हम कली डालते हैं, लेकिन इसमें हम कली नहीं डालेंगे क्योंकि ये चिकन है। और यहाँ से हम आसन का निशान लगाएंगे दस इंच पर, और फिर जहाँ से हमने कली का निशान लगाया वहाँ से यहाँ तक हम एक सीधी लाइन बनाएंगे, ये इस तरीके से।
ये इस तरीके से हम बिल्कुल सीधा निशान लगा लेंगे इसमें क्रॉस करके, और यहाँ से हम इसको कट कर देंगे ये इस तरीके से। और अब यहाँ से भी हम इस निशान पर से कट करेंगे। ये हमारी बिना कली की सलवार है, इसमें कोई जोड़ नहीं आएगा, ना हम इसमें सिलाई लगाएंगे क्योंकि इसमें डिजाइन है। और ये हमारा आसन का निशान था। ये हमारी सलवार कट के तैयार है बिना कली की। अगर आपकी पाइचे पे कभी भी कोई भी डिजाइन हो तो आपको इसी तरीके से salwar ki cutting करनी है, उसमें कली नहीं लगानी है, ना ऊपर का कपड़ा नीचे की साइड लाना है, कली में इधर का उधर हो जाता है। ये हमने बेल्ट लिया है इसका, इसमें मैं बेल्ट डालूंगी चौबीस इंच का। तो ये मैंने जो नीचे की साइड कपड़ा रखा है, ये मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगाकर इसमें नीचे की साइड फोल्ड करूँगी, क्योंकि इसमें जो है डिज़ाइन है ना, इसलिए मोहरी जो मैं बनाऊंगी वो अलग कपड़े की बना के ऐसे नीचे की साइड पलट दूंगी। वो मैंने कपड़ा पहले ही कम कट कर लिया इसलिए। और ये मेरा बेल्ट है जो ऊपर रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको समझाया है। अब हम करेंगे इसमें रुमाल की कटिंग जो इसमें हम लगाएंगे। ये इस तरीके से इसकी चार तय कर लेनी है। आप जितनी भी बड़ी रुमालें डालना चाहो डाल सकते हैं। मैंने ये साढ़े आठ इंच का कपड़ा लिया है, फोल्ड करके और इस तरीके से क्रोस में इसमें निशान लगाना है। ये इस तरीके से। आप कभी भी रुमाले की कटिंग करो तो इसी तरीके से कटिंग कर लेना है। ये बहुत आसान तरीका है। कभी-कभी ये सोचते हैं, आ, मेरे पास बच्चे हैं सीखने वाले, वो भी कहते हैं कि हमसे कटिंग नहीं होती रुमाले की, तो ये बहुत आसान तरीका है। ये इस तरीके से हमें रुमाल कट कर लेने हैं इसके। ये यहाँ पर हमें इस साइड में रुमाल लगाना है। अब वो मेरा फोल्ड जो हुआ है नीचे का कपड़ा वो मोहरी का है और ये बेल्ट है। अब ये मेरी सलवार कट के बिल्कुल तैयार है। ये बिना कली वाली सलवार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।